लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें हमें वत्म बिगर्व है अगर्व है जिये तुझे बड़े तुझे आवतर तेरी छवी समारे आ नजर तेरी हम उताले कत्रा तस्रा लभू तेरा धन्रेरा सद्रक्षना धन्रेरा सद्रिक्रना हमेवाद पेकर्व है, हाकर्व है, जीए तुझे, मने तुझे, मने तुझे अर्जुन राणवत अत्यारा है ! अर्जुन रनावा धत्यारा है अर्जुन को भासी दो अर्जुन रनावा धत्यारा है अर्जुन को भासी दो अर्जुन रनावा धत्यारा है अर्जुन को भासी दो अर्जुन को भासी दो अर्जुन को भासी दो सुन्यों से शाक्षा शुन्यों आणों, नाहना हन्य थे हन्य भाने शेड़े आजा जाय थे भागादा शाचे, नाया यंगा भादा भाना भूया ये है एसीपी अर्जुन रनावत, जिसने एक नवंबर की रात मुख्यमंत्री के फार्म हाउस में घुसकर, नहायती बेरहमी से उपमुख्यमंत्री भद्धिनात्रिवेदी, मुख्यमंत्री के पुत्र मुन्नात्रिवेदी, पुलिस कमिशनर यश्वन देश पांडे के एडवोकेट कुलकरनी, सब्ताधरी दल के छे मलेज और कुछ पुलिस और सरकारी अफसरों सहेद, कुल मिलाकर 18 लोगों का बेरहमी से कतल किया है यूर अनर, ये कानून का रक्षक नहीं, बक्षक है बक्षक. इस सामुहिक हत्याकान से इसने ना केवल सरकार या पुलिस, बलकि समुची मानवता को कलंकित किया है। ये मौकाई वारदात पकीची कुछ तस्वीरे हैं, यूर अनर। यूर अनर, इस भीशन हत्याकान की तफ्तीश और इसके पीचे छिपे हुए शड्यंत्र का पता लगाने के लिए, पुलिस इस आरोपी को पंदरा दिनों के रिमान पर पुलिस हिरासत में सौंपे जाने की मांग करती है। अर्जुनराणवद, तुम्हें इन आरोपों के बारे में कुछ कहना है। नहीं क्या तुम्हारा कोई वकील है? नहीं क्या तुम चाहोगे कि आदालत तुम्हारे लिए कोई वकील नियुक्त करे? नहीं सरकार ने तुम्हारे उपर 18 निर्दोश नागरिकों की हत्या का आरोप लगाया है और पूछ ताज के लिए 15 दिनों का रिमान मांगा है इस दौरान तुम्हें कुछ चाहिए? किसी चीज की जरूरत है तुम्हें? हाँ है वो क्या? मात आरोपी अर्जुन रानावत को 15 दिनों की रिमान पर पुलिस कस्टडी में सौपा जाता है अपने आपको मानसिक रूप से 100% संतुलित बताते हुए रानावत ने कहा कि उसने पूरे होश वास में ये नसंगार किया है जब जज ने उससे अंतिम बार पूछा कि उसे किसी चीज की जरूरत है तो उसने वही जवाब दिया मौत बंदन सचनानी आज तक मुंबई ये श्वन्तेश्क पांडे ये चार्शी तयार किये तुमें है ये सर्फ हत्यारा वो सिर्फ हत्यारा नहीं है राक्षस है राक्षस ये देख ये देख मुझसे मेरा बेटा मेरा भाई मेरा दामा ची लिया मेरी बहु मेरी बेटी की मांगे संदूर मटा डाला अरे तेरा बेटा भी तो खा गया वो उसका गम नहीं है तुदे अरे हमारी चिताओं को आग देने वाला, कोई बाकी नहीं छोड़ा उसमें हमारा वंशनाश का डाला, वंशनाश सुनो त्यागी जी तुराचार, वेभीचार, ब्रश्टाचार, देश्द्रो और गद्दारी तक जितने भी जुन आपकी कानूं की किताबों में लखे है ना, सबके सब उस हरामी के मत्ते मर दीजिए, सारी के सारी धाराएं छोग दीजिए उस पर Excuse me, sir मैं राडावत को पिछले 13 साल से जानता हूँ, वह अत्यारा जरूर है, मगर वो देश-द्रोही या भ्रश्टाचारी नहीं है क्या कहा तू नहीं? जब हमने कह दिया कि वो देश-द्रोही है, तो वो है! अबरा कहा कानून है, और हम इस प्रदेश की अदालत है! किसी भी अफसर की आँखों में, हमारे पेटे के हत्यारे के लिए प्यार, क्या जुबान पर हम दर्द ही नजर आई? तो हम उसकी आँख, कान, जुबान कटवा के इस शेहर से ही नहीं, इस दुनिया से भी उठवा दूगा, समझ गे तुम लोग? क्यां सुथरी आईवा ।क शुम भी उसकान के फिर जखाध के इस दुम खोल दो इस दे इनका अग्जाद पर दस्तिकत करो अर्जुन रानावत तुने मेरी कलोते बेटे का कतल किया है जब तक अदालत तुझे सजा नहीं देती मैं तुझे इस कैद में हर रोज एक नई मौत मारूंगा देश पांडे जी इसने इन काग्जाद पर दस्तिकत नहीं किये बलकि अपनी जिन्दगी मौत के हवाले कर दी है आईए था हां वेटे अज अदालत में कि अने श Пон्पर कियों डाल दिए तु बत्ता था कियो ने तुनिया को कि तुने इनर संगार क्यों किया है कि education मौत क्यों मांग रहें पएटे क्यों मांग रहें क्योंकि मैं अन्तिम संसकार कर चुका हूं मैं इस शरीर इस जन्म से मुक्ती चाहता हूं मा बाज के बाद आप और रखी मुझे या मिलने मत आना क्योंकि हिंदु धर में मा पहन शम्शान नहीं जाय करती चलता हूं मा इस जन्म में इतने ही साथ था मेरा मा तो मत बनाना मैं फिर लट कर रहा हूंगा अपने बागवान से कहना कि अगली बार मैं तरह पेटा बन करी जन्म दूँ आदर नियसमर सिंग जी आपको और आपके आदर्शों को मेरा अंतिम प्रणाम मैं आपके सिद्धान तो इस पुलीस फोर्स इस वर्दी और इस ड्यूटी को त्याक चुका हूं मेरी आपसे एक अंतिम प्राटना है सर तुबारक कभी मत कहिएगा सत्य में विजहते क्योंकि सत्य तो ये है कि इस नपुंसक समाज में अंतिम विजह सदा असत्य अधरम और अन्याई की ही होती है मैं आपको बताना चाहता हूं सर कि हम सिपाही मेहज इक सरकारी मशीन नहीं पुलीस थाने के बार हमारी भीग दुनिया है जो आपके बताय रास्ते पर चलते हुए न जाने कहां खो गई तो तू अभी तक यहीं है मंदिर नहीं गया मैंने तुसे कहा था ना बेटे मा मैं मंदर जा के क्या करूंगा चल तुने बॉडी बहुत बना ली चल कर भगवान को भी मना ले बेटे तु चाहती कि में मंदर जाओं भगवान की पूजा करूं हाँ बड़ा एसान होगा मुझ पर कहा लेके जा रहा है इदर आ यहां बैट अच्छा जैमा जग्दंबे जैमा दुर्गे जैमा काली जैमा सरस्वती अरे पगले तू क्या कर रहा है तेकने रहा हूं मैं अपने बगवान की पूजा कर रहा हूं किसीने सच कहा है क्योंकि भगवान एक ही वक्त हर जगा नहीं हो सकते ना इससे लिए उन्होंने मा को बनाया है मा तुही मेरा मंदिर तुही मेरा सब कुछ है बावला हो गया है तू एक अधने इंसान की तुन्ना भगवान से नहीं किया करते बैठे अच्छा, 1984 के दंगयादे मा जब एक छोटा सा बच्चा अपने माबाप के लाश पर रो रहा था उसक्त बगवान नहीं, तू आथी मा मेरी असली माने तू मुझे सिर्फ जनम दिया है तूने मुझे जीवन दिया है मेरा वजू सिर्फ तुच से है सिर्फ तुच से मा राखी को तो मैंने जनम दिया है मगर तू तो मेरी कलेजी का टुकड़ा है तुझे पाकर फिर भगवान से मैंने कुछ नहीं मांगा क्यों जूर बोल रही हो मा तुबास से लेकर शाम तक तुम भईया की सलामती की पूजा करती रहती है और फिर भी कहती हो कि तुम भगवान से कुछ भी नहीं मांगती ए राखी चुप चलती है तू क्योंके मा मुझसे जादा प्यार करती क्या चलती हूँ तुम से माई फुट अरे बाप रे बाप मा यह तो फुल जगड़े के मून में आई है जगड़ा करने नहीं मैं आपसे सिर्फ इतना कहने आई हूँ कि मैं कॉलिज आरी हूँ और आपकी परसे मैंने हजार रुपे ले लिये हैं देखा मा पुलीस वाले के घर में डाका ए डाका नहीं डाला अपना हख लिया है मैंने आपका नाश्ता लगा दिया है जब आप मा बेटी का भरत मिलाब ख़तम हो जाए तो क्रिपा करके खा लीजेगा चलती हूँ बाई बाई मॉम देखा मा राकी कितनी बड़ी हो गई है हाँ बेटी बड़ी हो जाती है तो मा की सीने का बोज बढ़ जाता है कैसी बाते करती हो मा काय को कभी अपने सिंग भारी लगते तो जराकी की शादी की चिंता है ना हाँ फिकर मत कर तेरा ये बेटा अपनी बहन के ऐसी दूमदाम से शादी कराएगा कि पूरी दुनिया दिखते रह जाएगी देगा साफ एक हीरो कभी क्या जलवा होगा जो हकीम लुक्य का जलवा है अरे ऐसी भी क्या जल्दी है साफ आपन भी इंसान है काय को जानवर के माफिक घसीटता है हैदर साफ एक सूटा मिलेगा क्या चुप चाप चल यार के जने एक बार जजज तुझे पुलीस का स्टेडी में दे दे फिर लॉक अप में तुझे खूप सिगरेट फिलाँगा यह तो जजज का फैसला ही बताएगा यारॉनर इस साल में सातवी बार पुलीस मेरे क्लाइन को फकड़ लाई है इस रिमांड अप्लिकेशन में लिखा है कि हकीम लुक का लड़कियों का दलाल है ग्रांट रोड में इनके बियर बार से हैं और अपने बार में यह जकला चलाते हैं इस वक्त यह पुलिस वाले हकीम लुक का पर वेशा के नात कान काटने का इल्जाम लगा रहे थे उस वक्त यह बेचारा ग्रांट रोड में तो क्या मुंबई शहर में नहीं था यह तो लखनौ गया हुआ था पारिटी के प्रचार के लिए यह रहा पुलिस की मक्कारी का सुबूत यह लखनौ का एर्टिकेट यह लखनौ के गेस्टाउस का रजिस्टर और यह रहानर यह है उस लखनौ गेस्टाउस के मैनेजर जूट वोता है यह कुट कर दी इम लोग का एक भड़वाए सुना सुना आपने यह रहानर यह हमारी मुंबई की आदरिनिय पुलिस अदालत में खड़े ओकर गालियां दे रही है अगली बार आपने इस अदालत में बेहुदा शब्दों का इस्तेमाल किया तो आप सस्पेंट कर दिये जाएंगे अदालत को मजाग बना रखा है बगएर सुबूत या गवाह के लोगों को पकड़ कर ले आते हों इस बार मैं आपको चेतावनी दे कर छोड़ रहा हूं आइंदा इस तरह के मसले लाकर अदालत का वक्त जाया ना करें अध्युक्त को बाईज़त पर ही किया जाता है थैंक्यू मिलर्ड हजार बार तुछ से कहा है कोड में तमीज से पेशाय कर वो हमारी कमीज भाड़े जा रहे और तू कहता है कि तमीज भर है क्यों अरजुन साहब उतर गई ना कोट में पतलून अब उन बोला था वकील साहब अब उन डंके की चोट पे बोला था कि इस बार भी हकीम लुक्का ठूट कर दिखाएगा क्यों क्या उखाड़ा तुन्हें वो क्या है ना साहब अब उन्चे दुश्मनी तुम्हारे लिए खतर और तुम्हारी बहन के लिए भी खतर अना है तुम्हारी बहन बहुत खूब सूरत है साहब झाल चाल ना साहब तुम्हार का रचिक की जए अट अटे करना अटे कच्ट हम कैना खुट है मौस्ट एलख है मौस्ट हम बस दो कल भागी ऐ stata समझाटी अपने अपने हिरों को बढ़ पर चलाना बहुत मेहगा पड़एगा इसको वर्धी उतरवा दूगा वर्धी तू मेरी वर्धी उतारेगा आो साइब आर्जुन ले जा इसको ए जा रहो मैं लेकिन समझा इस सिरो को वकील से दुश्मनी बहुत महेंगे पड़ेगी इसको जलो का भाई जल ना यहीत सिरो कि अए principles अほक ado है एनअब बहुत हो गया क्या बसकरत तूसाल हमेंशह मुझे रोकद है वो हरामी कुट्टे का पिला हकीम लुखा हमारे मूपर थुक कर चला गया और हम कुछ नहीं कर सके और तू कहता के बस कर ये देख दिखता ये तुझे सरकार ने हमारी कमर में बंदूग लड़का दिये लेकिन हम इस चलानी सकते और वो साले बेंट के ठके बीच सड़ाक पर गोलिया चलाते हैं और हम क्या करते हैं वह नर दीशायों के सामरे खड़कर कर दे ओर फिर वह पुलकर न खर उन्हें चुड़ाकर ले जाता है और हुम क्या करते इसे हाथ मी पकड़ कर ठड़े रहते मेरी बैन के बाध करा था तोके में चुब बैटा ये इसे थे मेरी बैन क्या लगा रंख है राँख्य कैसे तेरी बैन है मेरी कुछ नहीं देख अर्जुन, कुट्तों के भॉकने का जवाब मैं नहीं दे था लेकिन अगर किसी रोज वो सुवर का बच्चा मुझे सही वक्त और सही मोड पर नजर आ गया न तो मैं उसे काट कर गंदी नाली में बहाद हूँगा आजकल किसी को नसियत देना ही गुना है और सुन, जादा मत पीना, काड़ी तुझे चलानी है सैया, मुरा सैया साइया हुआ मुआ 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 हुदली से आई हुद्चुकना विलाई जखले रे सया चम्हाज मेली उ बिलकुल अकेली उ मसी भी लाइए उ दिखले रे सियाँ सेये, सेया, सेया, मोरा सेया शौझ तन मिला नो जदा नहीं तन मिरा नखेयार नहीं यहा थी जवानी मैं दुन्या दिवानी है तुभी दिवाना बंजाद पंजा से यार, से यार, से यार, से यार दिल्लकी कमानड़ पेर से यार, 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 से यार व्याओ प्रीम्टू यिरेशा प्रीम्टू यॉपिताया शॉइटाया शॉइटाया 06 बै कै collective बändeखको जॉइञा से आ शॉइटाया सै आ पहा से आ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो dawn सबस्क्राइब मेरे करते हैं भी बपक्राइब प्रसे पाँ में बस्किट को रिचाने दा मेरे तु करते हैं परिया, सेया, सेया, सेया परिया, परूँ तेले, परिया सेया, पुम्राइ सेया मखनाई उजरे सेया उच्छ नाव विलाए उच्छ ने दे सया उच्छ बाच्च पिली उपल कुल कीली उमरी विलाए उच्छ ने दे सया सया, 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 सया साइंकिस देकर निकल गया हमदर्दी के लिए शुक्रिया अरे जननत एक से एक मालदार तेरे कदमों में बिच्छे रहते हैं और तू है कि पुलिस वाले पर मार मिटी है आखिर ऐसा क्या है उसमें तू नहीं समझेगी मेरी जन मालदार और दिलदार तो इस बार में टके के भाव मिलते हैं मुझे तो यहां हर मर्द की नजर में सिर्फ भूक और हवस नजर आती है लेकिन अर्जुन अर्जुन की नजर में मुझे इमान और इस्सत नजर आती है अरे पगली आखर कफ तक उसके इंदजार में यूही बैठी रहेगी सारी जिन्दगी और अगर ये जिन्दगी कम पड़ी न तो अगली जिन्दगी भी उसी के नाम कर दूँगी ये जो मैं अंगुठी अपने गले में डाल की घुमती हूँ न इसे तो मुझे सिर्फ अरजुनी पर नाएगा ये नहीं समझेकी कि प्पल्डारे प्रावों घ्रिए करो अुद करो दो जो हो जो हुआ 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 है मैं व्याओा है कि पैचाना अप उनको लुक्का हकेम लुक्का गुर्था क्या है साब एक दाम मस्च हाविया मस्थ कौला मालक कौला अभी तक नत नहीं हो तिरे इसकी आप अइसा एक से एक मस्च भी अप उनके पास तुम मंगेगा तो रोज तुमको नएया देगा अब इस अब उन से इजद से बात करने का क्या है इसत से बात इसत दर लोकों से की जाती है बड़ों से नहीं बड़ वाक्य उसको बोलता है रहे? यह सड़क देख एक दम सुन्सान ना बंदा ना बंदे की जात इधर पन देख देख दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं देता अगर इस वक दिदर इच अपन तेरे को टपका डालाना तो साला किसी को कोई सबूत कोई गवा नहीं मिलेगा के कौन ACP अरजुन रानावत को टपका कर चला गया बस कल सुबा अकबार में तेरा फोट हो और कल राज से तेरी बहन अपन के जीप में चलता हूं सोचना जो अपन बोला अब उनके लिए काम कर नहीं तो नहीं लावारिस मौत सच बोलता है समसान सड़क लावारिस मौत अगर मैं से यह मारतूं तो यह लुका हाँ बोल क्या बोलना तेरे को मश्वरा देने का बहुत बहुत शुक्रिया मश्वरा क्याष्ट अए क्याष्ट ि अए क्याष्ट दो एप में जो प्किया टू हो जाए हो जाए हो एड़ हो एड़ हो जार लुग को एडिए हो जार जाराओ से रुआ है तुआ है čाउ मिया है आ ही तिसकत कर द Legi जर अपाँ जर पर्त खूे कि लुएग अ n transmARS छै कर दो सुमसान सड़क यह देख नपन्दा नपन्दे की साथ और कलब बार में मेरी नहीं तेरी दस्विर्ट चपेगी लावार इस मात नहीं नहीं अर्जुन रणावत तुम्हारे कल रात के कार नमे ने मुंबई शेहर और सरकार को हिला कर रख दिया हैं। और तुम्हारे इस हत्याकान में सारे पुलिस फोर्स को कलंकित कर दिया है ये देखो, ये देखो, ये देखो कोई हमें वर्दी वाला हुंडा तो कोई हमें वर्दी धारी राक्षस कह रहा है, राक्षस तुम्हें इसका दंड भुगतना होगा उस कागज पर लिखो कि गुस्से में अपना आपाखो कर तुमने ये हत्याकांड किया है ये हत्याकांड मैंने गुस्से अपरती शोद में नहीं आत्मरक्षा में किया है It was an act of self-defense Act of self-defense, my foot बेऊकूफ मा समझी आप हमे आत्मरक्षा में कभी कोई हमलावर के शरीर की सत्रा हड्डिया नहीं तोड़ता पीठ के बल उसे लिटा कर उस पर अपनी गन की पूरी मैगजीन खाली नहीं करता ये रही जाज की गई अटॉपसी की रिपोर्ट क्या तुमने पुलिस नियमावली पुलिस प्रोसीजर कोड नहीं पढ़ा सबसे पहले अपराधी को चेतावनी दी जाती है फिर हवा में उसके बाद पैरों में गोली चलाई जाती है और फिर तुम कंट्रोल रूम में भी तो इनफॉर्म कर सकते थे यो राइट सर मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई जब उसका रिवॉल्वर मेरी कंट्पटी पे था और उसका घुड़ा दबने ही वाला था तब मुझे कंट्रोल रूम फोन कर लेना चाही था फिर हवा में एक फायर और उसके बाद उसके पेरों में गोली मार देनी चाही थी यो राइट सर मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई सर वो हरामजादा मुझे मार कर मेरी भेन को कोटे बिठाने की बात कर रहा था उस वक मुझे इससे ये कहना चाही था कि भाई सब रुक जाईए एक पुलीस वाले को मार कर उसकी भेन को कोटे बिठाना कानून जुरूम है मापी चाहता हूं सर लेकिन अगर मैं आपके बता है रास्ते बे चलता तो मेरा नाम यहाँ नहीं पुलीस थाने के बाहर शहीदों के लिस में लिखा गया होता और आप यहाँ बैठकर चीच चिलाटनी कर रहे होते बलके आँखों में आसो लिए मेरी गोली से छलनी की कई लाश को तिरंगे में लपेट कर ब्योगल बजा रहे होते शाठा बत्तमिजी और बेशर्मी की भी कोई हाद होती है देखा देखा आपने सर मैं तो कहता हूँ इसे हत्यारा घोशित करके हमें एक मिसाल कायम करनी चाहिए वाइडाट सर अगर आप एक इमानदार पुलीस ओफिसर के खुन से पुलीस की निकमी और नाकार इमेज को दोना चाहते है तो आपका सुआगत है किसी के पास को इस सबूत नहीं कि ये किलिंग्स मैंने की है मौका ये वार्दात पे ना आप मौजूद थे ना आप और ना आप सर सर आप मुझे सिर्फ हत्यारा खोशित कर सकते साबित नहीं कर सकते और ये बात मैंने ही अदालत में मेरा वकील गएगा और किसी के पास कोई जवाब नहीं होगा सर इस हकीम लुका के खिलाफ 38 मुकद में चल रहे थे वो सुवर पुलीस थाने को घर अदालत को चकला और मुझ जैसे पुलीस वालनों को अपना भड़वा समझ लगा था क्या उकाड लिया था मने उसका सर 12 साल की इस पुलीस की नौकरी में मैं इनके हाथों हजारों मौते मरते आया हूँ मेरे पास सिर्फ दो ही रास्ते थे या तुमें लुका के टुकड़ों पर बलने वाला कुटा बनकर कानून की दलाली करता या फिर ये वर्दी उतार कर नामर्दों की तरह सब को चुपचाप सेथा रहता कि दलाय नामर्द बनने से इंकार कर दिया सेर अगर ये मुझरिम अतालत से बर्यो कर निर्दोस्त नाकृक बनकर आज़ाद कूम सकते तप फरनी मार कर मैं इंस्पेकटर अरजौन रनावत खुले आम निर्दोस्त नाकृक बनकर आज़ाद क्यों नहीं खुम सकता? क्यों? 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 और कुछ कहना है तुम्हें? नो सर तुम जा सकते हो कहता तो बिल्कु सत्ते है सर लेकिन अफसूस कि अही क्या जा सकता है यही तु सोचना पड़ेगा जाज़ाद कि ऐसे हालात में हमें क्या करना चाहिए? नहीं जणाब अर्जुन को सजा देना इस समस्या का समाधान नहीं है तो फिर क्या है समस्या का समाधान? एनकाउंटर एनकाउंटर? जी हाँ हम मुठ भेड में उन्हें पकड़ेंगे नहीं बलके उनका खात्मा कर देंगे उनका एनकाउंटर कर देंगे जब अपराधियों को अपने सर पर हमारी ध्याशत मंडराती हुई नदर आएगी तब उनके पास सिर्फ दो ही रास्ते होंगे समर्बन या मृत्यों सरंडर और डेट और तभी एक अपरात्मुक्त समाज का सपना साकार हो सकेगा क्या आप इसके लिए तैयार हैं आप क्राइम कंट्रोल स्कुड तैयार कीजिए समर्सिंग जी हमारी सरकार आपके साथ है हमारी समर्सिंग तैयार कीजिए तैयार कीजिए तैयार कीजिए या फिर आपको मारने की तमाम कोशिश की जाएगी अगर लालत चटार से मेरे किसी सिपाई के कदम लड़ खड़ाए तो मैं उसे कोली मार दूँगा और अगर सर मेरा इमान तक मगाया तो अब मुझे कोली मार दीचेगा हमान के अजब करोम आपको प्राइब को वर अपकोश्वण के ऊज़े अज़े ताप मेराइबर्स प्राइबर्सम्टे तार्णाबर्स प्राइबर्सम। पुब आडिए को फिले हो ऑफ दिले हो उन्म कर वैं इन भै कि पुरल को एनि दै रही है याफ याफ जयाफ जयाफ आपे सेलाय कि नहीं? प्लिस? अब ए खागी कु़्ते है तेरी दुमाइफ छाइप! देंग आपका शिर्फ नाम सुनके, जिस मुंबई पुलिस का मुथ निकल जाता था, वह इच पुलिस? आज तेरा दिन में अपना सत्ता ही छोकरा लोग को टपका डाला? हाँ भाई, पच्चेस साल यहां बैठके, जिस मुंबई पे हम हकुमत किया न, उसे पच्चेस ही दिन में हिला डाला यह मुंबई पुलिस? पुलिस आज की तारिक में मौत बन गली है भाई, ना गिरिफतारी, ना सरंडर, डिरेक खलास करने को बोलता है उ कमिशनर भाई, वो साला सीम का हाथ पुलिस के सर पर, तब ही तो साला दो टकी का इंस्पेक्टर बोलता है कि जफर सुपारी हमारा क्या उखाड लेगा मैं बोलता है भाई, तुम्हें एक आवाज करो, अब ये काभी मुंबाई डाकर उस पुलीस कमिशनर के भेजे में गोली ठासता है मैं, और बताता है मुंबाई पुलीस को, कि जिन्दा साफ पे हाथ ने डालने का माजित, लगा उस साले आपोजिशन लीडर काशी तरवेदी को फोन, उसको बॉल, पुलिस वालों को तलितों, माइनारिटीज और भे गुनाहों का हत्यारा बताकर, विधान साबा में हंगामा खड़ा करवादे फर्जी इंकाउंटर के नाम पे, प्रेस के जरीए, सरकार और पुलीस का जीना हराम कर डालो, कुर्सी हिला डालो उस साले सी-म की ये सी-म और कमिशनर को बताएगा मैं, जिस सरकार के बल पर उचकते हैं न ये लोग उसे यहां बाहर मुल्क में बैठ कर चलाता है सफर सुपारी जंगल राज है ये जंगल राज, अरे, गुंडा राज बना दिया है सरकार को अर, और ये पुलिस वाले ये पुलिस वाले तो वर्धी पहन कर हत्यारे बन गए हैं हत्य आरे अरे, न वारन्ट, न गिरुफ तारी, कोट कचेरी, सीधे मालवosion मैं आप से पूछता हूँ सी-म साब, ये क्या हो राए है? क्या हो राए ये? हत्यारे पुलिस है अगर विधान सब्बा की तरह यहां भी हंगामा करवाना है तो फिर इस मीटिंग का क्या मतलब है आखिर समस्या क्या है आपकी समस्या नहीं सवाल है मंबई शेहर की सड़कों पर खून की होली कब तक खेलती रहेगी आपकी यह पुलिस कब तक तब तक जब तक इस शेहर का आखरी गैंक्स्टर खत्म नहीं हो जाता जब तक क्राइम फ्री स्टेट का मकसद हासल नहीं हो जाता तब तक ओ मुखमंत्री जी जरा समझाईए अपने सरफरे कमिशनर को कि यह दलितों और माइनौरिटीस के खून की होली खेलना बंद गरे काशी तरवेदी जी खून की होली आप जैसे पॉलिटीशन्स खेलते हैं पुलिस नहीं मंदिर मस्जित के नाम पर देश को लड़वाया किसने तुमने बिहार में याद्वों को ब्रामन से यूपी में ठाकरों को दलित से और गुजरात में हिंदू को मुसल्मान से लड़वाया किसने तुमने चंद वोटों की खातर भाई से भाई को लड़वा कर उनकी लाशों पर सत्ता की रोटी सेखना आप जैसे नेताओं का काम है पुलिस का नहीं मानवादिकार के भखशक यूमन राइस वाइलेटर मुझ पर इल्जाम लगाता है मुझ पर तेरी सत्तिनारान जोशी की सरकार को तो मैं चुटकियों में गिरा दूँगा चुटकियों में तख्ता पलट दूँगा तेरा समझा तुझे कमिशनर से हवलकार बना दूँगा काशी त्रिवेदी किसके हुमन राइस की बात कर रहा है तू उन गुंडों की जो इनसान को इनसान नहीं समझते जो बेकसूर लोगों पे गोलिया चलाते उनकी बीवियों को विद्वा और बच्चों को अनात बनाते काशी त्रिवेदी तो उन लोगों की हुमन राइस की दूआई दे रहा है जो हुमन है ही नहीं उनके साथ कैसा यूमन कंस्टरेशन ते आर इन्यूमन पास्टर्स वो सिर्फे की जबान समझते है इसकी खामोश तो टके की पुलिस अफसर तू इनके बल पर उचक रहा है ना इस मुख्यमंत्री के दिन तो हवा हुए और इस कमिशनर का तबादा तो मैं मुख्यमंत्री बनते ही करवाऊंगा और रहा तू तो तुस्से हर रोज सलामी ना करवाई तो मेरा भी नाम काशी तरवेदी नाई तो फिर मेरी भी एक बात सुन ले काशी तरवेदी जिस दिन मुझे तेरे खिलाफ कोई गावा मिल गया उस दिन तो चीफ मिनस्टर की कुर्सी पर नहीं अपनी अर्थी पर लिटा होगा पर काशी तरवेदी मेरा एक वादा है तुझ से कि तुझे कांधा देने एक लिए एक आदमी भी नसीब नहीं होगा Mr. Encounter Specialist आपने शेहर को Gestapo बना दिया है पिछले 30 दिनों में आपने शेहर की सडकों को खून से रंग दिया है इसके बारे में आपको क्या कहना है क्या ये लोक तंत्र की हत्या नहीं है मानना होता के नाम पर कब तक हत्याए करवाते रहेंगा पुलिस और गुंडों में फ़ार की क्या रहे गया है Encounter आपकी मजबूरी है ये लालच Encounter is murder of democracy, it's dictatorship Encounter के नाम पर हत्याए करने की ज़रूरत ही क्या है ज़रूरत है सक्स ज़रूरत है आपको क्या लगता है जब हम उन्हें ग्रफतार करने जाते हैं तो क्या वो मुजरिम फूलों का हार लेके हमारा स्वागत करते हैं नहीं, वो खतरनाक हत्यारों से और गोलियों की बोचार से हमारा स्वागत करते हैं तब अपनी आत्मरक्षा में गोली चलाना हमारा मानवा धिकार है हमारा लोकतांत्र का धिकार है क्या सारे human rights, criminals और terrorists के ही होते हैं, क्या सिपाही का कोई मानवा धिकार नहीं होता क्या हम सिपाही, इंसान नहीं Mr. Encounter Specialist, जफर सुपारी ने Encounter Squad के हर अफसर को, चांच से मार देने की धमकी दिये उसने पूरे Encounter Squad की, फिटलिस बनाई वो बड़वा क्या हिटलिस बनाएगा, हिटलिस तो हमने बनाई है ये लाल निशान देख रहे हो, इतने खुदा को प्यारे हो चुके हैं और बाकी के होने वाले हैं येलो हेटलिस्ट और कल अपने अकबार में चाप देना अगली बार जब जब जफर सुपारी टेलफोन पे इंट व्यू दे तो उससे कह देना कि हमने उसकी जमात और उसका नाम राशन काट से काटना शुरू कर दिया है ठच्च्पश्श्बार्ण काई करिक्षा माँ धर पारा जाशन काटना जब छूरू है अज़ मैं व्यू झाले हूँ प्ली जएगल तो आर वाले हो उसके जाएवाश्श्फश्श्श्बावार्ण हेलो, ए, ए, घर तक छोड़ने आओ यार, अंदर नहीं बुलाओगी, आमेन, चाय वाई, ओ, चाय वाई, हाँ, हाँ, आशिक हैं आपके, प्यार करते हैं आपसे, अरे, इतना हक्तो बनता है यार, ओ, तो आएए मिस्टर विवेक आचारिय, प्लीज अंदर आईए, आपको च पुलीस वाला है, कब घर में, कब पुलीस टेशन में, कब किसका इन काउंटर करने चली जाते हैं, ये तो उपर वाला भी नहीं जानता, अच्छा तो रेखा जी, आमेन, राखी जी, मैं चलता हूँ, क्यों, चाय वाई नहीं पीजिएगा, चाय, अब तो हलक से पानी भी हुतरिएगा, क्यों, डर गया ना भाईया से, डर गया, अरे तुमारे भाइक योटरियासे पूरा शहे है, वो मुह से कम, और बंदूक Σे ज्यादा बाते करते, घिष्कें आउ, घिष्कें आऊ, घिष्कें आऊ, अरे पुद्धू, अगर तुम भाईया से नहीं मिलोगे, तो मेरा हाथ उनसे कैसे मांगोगे? मारम, ये जिम्मिदारी आपकी है हम, मिस्टर विवेक आचार्या, सन ओफ जस्टिस आचार्या भाईया से तो मैं बात कर लूँगी, लेकिन आप अपने डैट से कब बात करेंगे? उनकी फिक्र तुम मुझ पे छोड़ दो, एक बार हमारी शादी का केस उनकी अदालत में पहुचाब, तो उनका फैसला हमारे ही हक में होगा, खूल? लब यू, यू टेक केर, ओके? बाई, बाई भाईया, वो, वो एक लड़का है तुम्हारे कॉलेज में बढ़ता है, B.S.E. Final Year, नाम विवेक अचारिया, जस्टिस अचारिया का बेटा, और तुम दोनों एक दूसरे को चाहते हो आपको किसे पता भाईया? पुलीस वाला हूँ, कोई दूद वाला नहीं सारे शेर की खबर रखता हूँ मेरी बहन कब कहा किससे मिलती है ये भी मुझे पता नहीं होगा पेवकूफ समझती मुझे क्या तुम प्यार करती हो से? नहीं वाट? हाँ मुझे देखो पेवकूफ तुमारी बहन को अपने घर की बहु बनाना मेरे लिए फक्र की बात होगी लेकिन याद रहे हम लड़के वाले हैं हमारी कुछ शर्ते हैं ये सगाई कल होगी कल सर सर मकर हमें इंतिजाम के लिए थोड़ से वाग चाहिए नो नथिंग डूइंग सगाई कल ही होनी चाहिए इस नौडर मकर सर बरहुरदार जल्दी तुम्हें नहीं जल्दी हमें है कल तुमारी बहन ने इरादा बदल दिया तो मेरे नलायक बेटे को इतनी अच्छी बीवी और मुझे इतनी अच्छी बहू दूसरी नहीं मिलेगी इसलिए सगाई की रस्म कल यहीं पूरी की जाएगी सोनी ये तो सोनी मेरी जान लगती जान लगती सोनी ये तो सोनी मेरी जान लगती फीरी ये तो सोनी मेरी जान लगती आख जदो खोले दिल खाये हिच कोले दिल खाये हिच कोले बोले बोले दिवानी मेरी जान लगती दिवानी मेरी जान लगती ये है बुख ख्योप, बुख बुख और भी मेंबॉ झांस वर्ली वान लगती सपना तेरा सपना रखना सोजा रखना मखना क्या लगता है सचना और तेरा सचना हो डोले तो मगाले तूने डोले चड़ जाँगी घर से तू जानों होगा दिल से लजाँगी सोणी ये तो सोणी मेरी ये तो सोणी मेरी सोणी ये तो सोणी मेरी जान लगती अख जाद खोले दिल गोईज कोले दिल खोईज कोले बोले दिवानी मेरी जान लगती सोणी ये तो सोणी मेरी यार लगती सोणी ये तो सोणी मेरी यार लगती रांजिया तो सोणा मेरा यार लगता आख जदो खोले दिल खाए, हिच खोले दिल खाए, हिच खोले बोले बोले दिवाना मेरा यार लगता दिवाना मेरा यार लगता कि दान्या मेरा यार लगता सर आपका इंफॉर्मर पांच्व पच्पन आपसे मिलना चाहता है बेज दो संदर राइट सर सलाम साहिब आओ बोलो क्या ख़र लायो साहिब एकदम डिफनीट ख़र है वो जफर सुपारी है ना उसने कमिशनर साहिब को मारने की सुपारी दिये ला है और जफर सुपारी का में हिटमैन है ना वो पपू कालिया मास्टर पिलानिंग कर रहे ला ऐसा है और अपने काम को अंजाम देने के लिए वो आज रात केन के नाइट कलब में अपने चारपार सूटर से मिलने वाला है ठीक है तुम जा सकते है सलाम साहिब रहे जाए पर रहे जाए जाए रहे जाए जर्चल माही, जर्चल माही, जर्चल माही फुस्न ने पहनी आग की चोडी फिर भी इश्क ने आख ना खोली लुदा तुने मुझे को मेरे सदम इश्क के दर्या में दूबे हम मर भी कई ना होगा दम फिर लिये फिर लेंके चनम जिन परिशान है तिरा रिहान है क्या जाने होगा क्या जाज ना है जाने होगा जाजओनावी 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 जबर मुझे कर उत्ता है तुहां कर समझे का तू पिया एदर की बढ़िया होश उड़े मैने दिल दूझे को दे दिया मैने सखर किया कभी उबना गिया तिरा नाम या को ने लिया मैने सोच लिया बदना है वर्ली में रामने को देजो दिया मैने सखर किया को भी उबना गिया मैने सवच लिया प्रना है वही दिया मैने कभी जो दिया या वर्ली जाने या लगन जाने आच लिया मैने सखर किया गिया вместе मैने सखर किया प्रना है ता डीया व्ली उबना गिया इक तेरे से बादल में कोई अर्मान नहीं पापी तो जूम रहा है मस्ती ते प्यासा है तिरा साथी तो लेकनी महापक कारब है तिरी काई मैं प्यासी एक आउस में तेरे बाबा है एक आउस में काशी तो लेकनी महापक कारब है तिरी तो जिए प्यासी तो लेकनी मैं जचे प्यासी तो लेकनी मैं प्यासी तुम भी निशन जे मेरा फिवान जब आचाइने को जाए यह थद आचा आचाईञ ङुए आचााईगा आचाईचा सुस्याे और कर बना! तर्ट्री पांटेर अर्जुन हत्यार भैक वर्न में लड़की को चांसे मार दूरंगा मैं क martial भैक वर्ना लड़की चांसे जाएगी मैं अफनी बार केहता हू अर्जुन हत्यार भैक मैं कहता हू उप्पषक क्पाक्ड़क। काशी तरवेदी, मैं ने तुझे दूद वाले से उठा कर नेता बनाया मैं नाइटी के मले, आपोजिशिन का लीटर बनाया किसके वास्ते है? इस दिन का वास्ते है? वेदान सबह में बैठ कर दूद देने के वास्ते है? एक आशी, पापो कालिया पन गया, एक एक करके अपनका सारा विकल डाउन कर डाला, तेरे उस पुलीस कामिश्णर ने 25 साल का मुंबई शहर पर मेरा हकूमत बरबाद कर डाला तुमारा मुंबई पुलीस और उधर, I.S.I. के सामने मेरे मुँपर कालग पुत्वा डाला कुछ करो नेता जी, कोई रास्ता ढूंडो, हमें इस मुसीबत से निकालो रास्ता तो हमारे पास है, जफर भाई, लेकन पैसा जरा जादा लगेगा मैं सोची रहा था कि पैसों के लिए तुमारा मुं का फटेगा भाड़ो, भाड़ो अपना मुं तो ध्यान से सुनो जुपारी, मुक्यमत्री सत्तनारान जोशी के सरकार सिर्फ ग्यारा एंडिपेंडेंट एमेलिस के समर्थन पट्टी की है और इन ग्यारा में से नौ विकिने के लिए तैयार है कीमत है साथ करोड़ यानि साथ करोड़ में तुम मुक्यमंत्री बन जाओगे ठीक है काशी, गिराव सरकार तुम्हें साथ करोड़ कल पहुँच जाएंगे तो समझ लो जफर भाई आप मुंबज शहर के प्रधान मंत्री बन गए संत्री से मंत्री तक हर कोई अपना आदमी सरकार हमारी और सल्तनत तुमारी विशेश समाचार आज तक कल शाम पांच बजे सत्यनाराण जोशी के नव निर्दल्य विधायकों ने जनतापार हो रहे पुलीस के अत्याचारों के नाम पर सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया है असंतुष्ट विधायकों के साथ सुला करने के लिए मुख्यमंत्र जी इस वक्त अंतिम प्रयास कर रहे है विशेश बुलिटिन समाप्त बंदना सचनानी मुंबई आज तक बज़ात कहीं के खबर मिली क्या वही काशी त्रिवेदी के सियासत के बाजार में नेता लोग सबजी की तरब बिक रहे हैं और सत्यनारेंट जोशी की सरकार गिर रही है इसका मतलब जानता है तू अब नेक्स केजुल्टी हमारे कमिश्टर साब का ट्रांसफर होगा जी तो चाहता है इन मादर जातों को भून के रख दू सालों ने राजनीती को वैशा बनाकर चकले पे बिठा दिया हम त्याग पत्र देकर समर सिंग जी लोग तंद्र की हो रही इस निलामी में हम हरके शामिल नहीं हो सकते कि मैं जानता था आप ऐसा ही करेंगे और आपको शोबा भी यहीं देता है कि यह लेजिए समर सिंग दिए कोरे कागस पर आपके दस्तकत मैं कुछ समझा नहीं सर या आप मुझे क्यों दे रहे हैं मेरा इस्तिफा मंजूर होते ही और कुर्सी छोड़ते ही नई सरकार आपके उपर एंकाउंटर्स के नाम पर निर्दोश नागरिकों की हत्या का इल्साम लगाएगी तब आप इस कागस पर उन इंकाउंटर्स को मेरा लिखित आदेश बताकर आरोप मुक्त हो सकते हैं इस विश्वास के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जोशी जी लेकिन आप जैसे निश्कलंग नेता को कलंकित करके स्वायम आरोप मुक्त होना मुझे मनजूर नहीं है लेकिन समर सिंग जी वे शायद आपका तबारला करतेंगे मेरा अखबार बाजी करेंगे एंक्वारी बिठाएंगे आप चिंता मत कीजिए जोशी जी मेरे आपके करमों का निर्णय अखबार नहीं कितिहास करेगा अफसोस मुझे सत्ता छोड़ने का नहीं बलकि इस बात का है कि अपराद मुक्त समाज का हमारा भियान अधुरा रह जाएगा मेरे बाद आपको रास्ते से हटा दिया जाएगा हमारे हमारे मकसब का क्या होगा आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिए मुख्यमंत्री जी मैंने अपने नौजवान सिपाईयों के दिलों में ऐसी आग भढ़का दी है कि सरकार बदल जाने पर भी ये अंडर वर्ल्ड वाले कुछ नहीं कर पाएंगे उनका उसी तरह से एंकाउटर किया जाता रहेगा जैसा के किया जाना चाहिए समर सिंग जी मुझे आप के साथ काम करने के उसर पर सदा गर्व रहेगा मुझे भी कि इस वर्दी को पहन कर ऐसे ऐसे लोगों को सलाम करना पड़ता है जो समान तो क्या अब मान के लाइक भी नहीं होते लेकिन मैं आपको प्रणाम करता हूं सर आप राजनीती की दलदल में रहकर भी निश्कलंग बने रहे आपको प्रणाम करता है ए बद्री हम तुमसे कहे थे ना जोड़ेंगे तोड़ेंगे लड़ेंगे लड़वाएंगे तल बनाएंगे भिगानेंगे पर एक रोच एक कुरसी पर बैठ के दिखाएंगे वो दिन आ गया रहे मुन्ना अब हम इस प्रदेश के राजा हैं और बागी सब हमरी प्रजा संत्रियों और अफसरों की इमानदारी क्या इमानदारी क्या गुज्रे वे मुख्य मंत्री के साथ गुजर गई क्या अब हम जो कहेंगे वो आदेश होगा हम जो बनाएंगे वो कानून होगा सर कहो बोसले ग्रहे मंत्राले से मेरी ट्रांसफर का ओर्डर लेकर आए हो आपको कैसे पता सर मैं जानता था सरकार बदलते ही नेताओं को अफसरों का तबादला करने की पुरानी बेमारी है बोसले समझाओ इन नेताओं को अब आदलों से इलाके बदलते हैं इरादे नहीं तानर जी तुम अपना ख्याल रखना और मुझे बराबर खत लिखते रहना तो मेरी ट्रांसफर की खबर आप लोगों को भी मिल गई इसमें परेशान होने की क्या बात है ऐसा तो आए दिन होता ही रहता है मगर सर जिन लोगों ने तेरा गंटों में सरकार और तीन गंटों में आपको बदल डाला ऐसे लोगों से भला दस बारा हजार की तंखुआ पाने वाले हम जैसे सिपाही कैसे लड़ सकेंगे अवस्ती इस वर्दी की कीमत पैसों में लगा कर तेश भर के मांदार सिपाईयों को काली मत दो अवस्ती पैसों के लिए आतंक वादी लड़ते हैं सिपाही नहीं सिपाही सिर्व अपने वतन की इज़त और मुल्क के हिफाज़त के लिए लड़ते हैं सौरी सर बेटे वो मेरी जगा दूसरे व्यक्ति बदर सकते हैं हमारे संकल्प और विचार नहीं सर आज से आपका संकल्प हमारे कर्तव्य होगा अब आपके दिल की आग हमारे दिलों में जल रही है सर सर जो आपने क्राइम फ्री स्टेट का सपना देखा है उससे अब हम पूरा करेंगे यही आपको हमारी गुर्दक्षना होगी साथ करोड खर्च किया है सरकार बनाने और किराने उसके बदले में साथ नहीं छेसो नहीं 36,000 करोड मुंबई वालों का खून चूस कर वसूल करोंगा मैं बिल्डर से लेकर एक्टर और डॉक्टर से लेकर प्रड्यूसर तक किसी को मत छोड़ो उनसे बोलो जिन्दा रहना है तो हफ्ता बेजो बीवी बच्चों की सलामती चाहते हो तो जफर को पैसे बेजो मुंबई शहर में धंदा करना है यहां तक कि मुंबई शहर में सास भी लेना है तो जफर भाई को सलामी का पैसा बेजो येडा ये सला पोलीस वाला गर में घुस-खुस के माराना मेरे छोकरे लोगको इनके भी घर में घुस-खुस के दंकाओ इनकी माँ, बहन, पीवी और बच्चों को ना माने तो काट ड़ालो सालों को बताओ पोलीस को तलना मांगता अपने इस बाब से यह बहुत प्रुपरीजिया नहीं प्रुपरीजिया और आप और दो और यहां आप लो और यहां मॉम मॉम करे को तो मॉम, अरे भई, कहा हो तुम? भईया के आने का वक्त हो गया है, आपने पूजा की थाली सजाईगी नहीं मॉम वेर आ यू मॉम? मॉम भी न, उफ जरूर पूजा घर में बैठी होगी में कर लोग ज भार प्या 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 त् SEO वा को ला अचिया अचिया techniques À बादँ बुछत! कोबाँ बादई बुछत! 心 ऐफ बनाता, वा था तरिए हता है गब्रामात, तेरे को मारने नहीं, समझाने आया हूँ. जफर सुपारी को जानती है न तू, भार गाह रहता है, पर अख्खा मुंबे पे राज करता है, तेरे इंस्पेक्टर भाई जैसे लोग, मालिश करता है जफर सुपारी का, समझा आपने इंस्पेक्टर भाई को, जफर को बाप और एड़ा को बड़ा भाई मानने का, रोज स अगली बार समझाने नहीं आएगा मैं, तेरी इस मा का तुकड़ा तुकड़ा करके, तेरे को उठा कर ले जाएगा, और वैसे भी, तेरी चैसे आइटम की जगा यहां पर नहीं, सफर भाई के हरम में है, अपन के पास, ओ शिट यार, क्या हुआ, चल्द बाजे में हम लोग राखी का गिफ्ट लाना ही बूल गए, अबे आली तुझे गिफ्ट की पड़िये, हम लोग अले रेट है यार, राखी गुस्से हमें होगे, चलना है, यार, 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 जफर सपारी का अद्वी तू राखे किताली सजा के रख मैं तेरी सोगात लेके आता हूँ हाथ बोल छोपड़ा तू गोली कैसा लेना पसंद करेगा विस्की के साथ सोड़े के साथ पानी के साथ नहीं भाई या फिर टेरेक्ट नहीं भाई मुझे माफ कर दो माफ कर दूँ साला ओ कमिशनर के टाइम पे बहुत चरभी आ गया था तुम लोगों को नहीं भाई वो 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 मैं चाल तीन खोका कैश अपनी नई फिल्म का अवसीज राइट्स होम वीडियो और मुझे का कॉन्ट्रैक्ट लेक्या चल जा लाता हूँ लाता हूँ झाल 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 क्यों क्या बोला था तू हमारी मा के टुकड़े टुकड़े करेगा हमारी बैन को उठाकर ले जाएगा नहीं है अधर भाई हाथ उस दफर सुपारी के भड़वे चल पहला देहशद मुंबई शर्म है अब धमकब पुलीस वालों को नहीं अरजुन भाई हाँ तो एड़ा अब तू बता तू गोली लेना कैसे पसंद करेगा पानी के साथ सोड़े के साथ हाँ विस्की के साथ बोल या फिर नहीं डायरेक्ट नहीं नहीं जोटे एड़ा का फोन है आड़ा बोल बाई यह लोग यह अड़ा को मार डाला क्या बक्त है तू बक्त नहीं रहा है हकीकत बयान कर रहा हूं सफर सुपारी काउन है तू मा पो से मा पो से हां महाराष्ट्रा पुलीस सेवा जफर सुपारी आएंदा मर्दों की बारात लुटने हजड़ों की टॉलिक कभी मन बेचना याद रखना जफर तुम जैसे गुंडों के लिए पुलीस से बड़ा गुंडा इस दुनिया में दूसरा कोई नहीं जफर सुपारी एक आखरी चिताओनी तेरे लिए नो चार्ट शीट सिर्फ टी फाइनल यानि देथ फाइनल जैहिन याद राखी तुम लोग दोनों पुलीस सेशन में बताओ कौन किसकी रिपोर्ट लिखाने आया है सबसे पहले तो आप मेरी रिपोर्ट लिखे सर ये आपकी बहन हर वक्त मुझे धंकाती रहती है ये ना किया तो अंदर करवा दूँगी वो ना किया तो हदकरी लगवा दूँगी तो क्या गलत करती है तेखो ना भईया हायर स्टडीज के लिए गवर्मेंट इसे स्कॉलिशिप देरी और ये जनाब है जो जाने से इंकार कर रहे है भईया हमारी सगाई को अभी तीन हवते भी पूरे नी हुए और ये मुझे तीन साल के बनवास के लिए कैनेडा भेजना चाहती है नहीं भीया मुझे नहीं जाना अगर तेरी जगब में होता मैं तो सगाई के लिए नहीं निकल जाता है भाईया श्ष्ट इस अलाइफ ताम अपचुनिथी इसे मिसमत करो ये तो तुम मिल गई अब उसे मत छोडो और रहा तुमारी मंगेदर का सवार तो मेरा नाम है अर्चुन रनावत तोंट वोरी हलो नमक हराम तेरे राज में वो हराम साधा अर्चुन रनावत एड़ा और मेरे आत्में को कुत्ते की माफिक तडबा सर्पा कर माँ डाला और तो सीयाम की कुर्सी पर पैठ कर अंटे देरा अपने चूले गरम करा तो नहीं भाई वो क्या है के बीच में मत भाल अगर तूने उन पुलीस वालों का कोई गेम नहीं किया तो मैं तेरी पूरी नसल का गेम कर डालूँगा अगर भाई वो मैं सुवर की आउलाद अगर साठ करोड में मैं सरकार बना सकता हूँ तो साठ रुपे की गोली तेरे भेजे में उतार करो तुझे और तेरे पूरे खांदान को खलास कर सकता हूँ क्या हुआ काशी जी कौन था बाप था मेरा मेरी मां का यार था जफर सुपारी अब यश्वन देश पांटे तुझे पूरें से उठा कर यहां मुंबई का पुलिस कमिशनर बनाया किस वास्ते है अपने बाप की बारात में नाचने के वास्ते बारात या कहरात में नहीं पूरे ढाय खोके देखर बनाओ मुंबई का पुलिस कमिशनर एलो सुना अकुल करनी यह साला अपने ढाय खोके को रोता है अबे समझा अपने बाप को वो एनकाउंटर स्क्वेड वाले जफर के आदमियों का गेम बजा डाले मेरे को बिलकुल नहीं मांगता है यह पुलिस का दस्ता समझा की नहीं सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है काशी जी तो फिर क्या है तेरे हाथ में है बाबाजी का घंता अरे मैं क्या इस देश का ग्रियम मंत्री हूं है कहाना सब कुछ मेरे हाथ में नहीं है इसमें डीजी और सेंटरल होम मिनिस्री भी इनवाल्ड है ऐसे उबलने से काम नहीं होगा, जो कुछ भी करना है, सोच समझ के होश्यारी से करना होगा काशी जी, सब सब पहले तो आरजुन रानावत का, और उससे भी पहले हैदर एली का सोचुँ हैदर आरजुन की आँख और कान दोनों हैं, पूरा मुख्विर नेटवर्क वो हैंडल करता है, हैदर गया, तो समझ लो, कि आरजुन की रीड की हड़ी तूट गई, यॉर राइट, काशी जी हैदर का इंतजा मैं करूगा, उसकी जात को मुद्दा बनाकर, मैं उसके करो, रवादा, और वो बीग कर्दी! तेंक यू अर्जु साहब, अर्जु साहब, अर्जु साहब, रुकिये, रुकिये, कहिए? माना के आप स्ट्रॉंग और साइलिंट टाइप्स हैं, जो अपनी दिल की बात जुबापनी लेकर आते हैं, लेकिन आप अपनी इन आँखों का क्या करेंगे? आप कह के रही हैं? हमारी उंगली में पैनाईए, और हमें अपना हमसफर बनाईए, हमसफर, जी, पहले आप हमें इतना सफर मत कराईए, जी, अंगुटी तो मैं आपको बाद में पैनाऊँगा, पहले आप ये पहन लेजी, जन्नत, खुबसूरती ठकी विजाद आच्छे लगती, जिस दिल को मुहाबत हो जाए, वो दिल तो काफिर हो जाए, फिर रमरूठे यहाँ जग छूटे हे, फिर दंभी आखिर हो जाए, दमाएठ, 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 जब इश्क का जादू चड़ता है हर चीज बेगाने लगती है आशिक तो दिवाने होते हैं दुनिया भी दिवाने लगती है आँखों में नशाचा जाए जीने कमजा जाए दल बहका बहका जाए है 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 आप है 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 इक इश्क कदर यासीने में है है इक इश्क कदर यासीने में तू पार लगाने आजा तू पार लगाने आजा दुबा डूबा जाए तू इसको बचाने या जा दिल हाथ से निकला जाए दिल धड़का धड़का जाए दिल बहका बहका जाए मस्त दमस्त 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 एक चीज मुहबत होती है वो जान की आपत होती है ये जान का सौदा कर डाले ये एथि का आपत होती है दमस्त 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 हैदर अली ये रहा तुमारा ट्रांसफर ओर तुमारी जात की वज़े से तुम्हें इंकाउंटर स्कोर से निकाला जाता है तुम अपना चार्ज एसे पी अरजुन राणावत को सौप दो लेकिन क्यों सर स्पेशल इंवेस्टिकिशन टीम इस वक्त मुंबई अंडर वर्ल्ड और उनके ISI एजन्स का परदा भाश करने का काम कर रही है और उनका ये कहना है कि ऐसे में हमारे कुछ आफिसर्स का रवया उन ISI एजन्स के साथ नर्मी का हो सकता है आप साफ साफ क्यों नहीं कहते सर कि मेरा ट्रांसफर इसलिए किया जा रहा है क्योंकि मैं मुसल्मान हूँ और इसलिए मैं मुसल्मान मुझरिमों का साथ दूँगा ये देखिए ये गोलियों के निशान देख रहे हैं आप ये मुसल्मान आतंगवादियों के गोलियों के निशान है मेरे रिवॉल्वर्ट से निकलने वाली गोली मुझ्रिम से उसकी जात या उसका मजब नहीं पूछती कि वो हिंदू है या मुसल्मान इस रिपोर्ट से आप मुझे ये जताना चाहते हैं कि मेरी जात, मेरा मजब, मेरे देश दोई होने का प्रमान फत्र है अगर मैं अपना सर काटकर भी इस डिपार्टमेंट के लिए चड़ा दोना तब भी ने यकी नहीं होगा कि हैदर अली एक सच्छा हिंदुस्तानी है एक देश वक्त ओफिसर है अगा आइड्योंट कर नहीं हैदर मत कर, अली नहीं नहीं करने मुझे ये नौक्री अर्चुन कमिशनर हैदर अली वो मिसल्मान है जो इस वर्दी के बगैर भी अपने मुल्क अपने वतन के लिए जान दे सकता है ये आपने बहुत गलत की असर तेश द्रोही की कोई जात नहीं होती ना वो हिंदु होता है ना मुसल्मान सिर्फ मेरा राजपूत ये आपका ब्रहमन होना हमारी देश भक्ति का प्रमान पत्रा नहीं हो सकता ऐसी घटियक कम्यूनल सोच सेख़ो हाईदर अली जैसे मुसल्मान नौजवान को इस देश से दूर गलत रास्तों पे ले जाती है तुम समझते क्यों नहीं ये फैसला यहां नहीं होम मिनिस्ट्री और डिरेक्टर जेनरल अफ पुलिस के दफतर में होता है अगर हिम्मत है तो जो तुमने मुझ से का है वो वह वहां जाके कहो जो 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 पुलिस कमिशनर के सामने अपने बेल्ट उतार कर वो ये डिपार्टमेर को गाली देका निकला तुम्हारा वा बत्तमीज जोनियर साही है और हम सब सामप्रदाइक हैं कम्यूनल हैं क्यों यही कहना चाहते हूं न तुम अगर आपके सीनेज़ आपको बला कि यह कहें कि क्यूंकि आप सरदार हैं आप खलसानी आतंकवादियों का साथ देंगे और आपका ट्रांसफर पंजब से किया जाता है तो शायद आपको भी अच्छा नहीं लगता सर, जब आपको सिक टर्रे से लड़ने से नहीं रोका गया तो फिर हैदरा अली खान को मुसल्मान अतंकवादियों और आईसा एजिन्से लड़ने से क्यों रोका जा रहा है बगएर किसी गवाय थबूत के सिर्फ जाती कोई शक की बुनियाद मानना अनकॉंसिट्यूशनल है अज सब विधानिक है सर, हमारा कॉंसिट्यूशन करम प्रदान है बेस्ट मैन फॉर दो जॉब धरम प्रदान नहीं सर, हैदर अली खान वो सिपाई है जो अपनी वर्दी पर लाखों पेबन लगा सकता है मगर दाग कभी नहीं लगने देगा सालों ने गद्दार तो साबित करी दिया है अब शायद किसी रोज एंकाउंटर में मुझे कोली सोड़ा देंगे क्या है ये मेरी गिरिफतारी का वारंट या फिर एक गद्दार के घर का साच वारंट नहीं तो पेग और पीनी के ओर्डर्स है लेकिन खुशी में क्या मतलब बढ़ कर तो देख तेरा ट्रांसफर कैंसल हो गया ये सब तुने मेरे लिए किया नहीं अपने लिए क्योंके पुलीस डिपार्टमेंट को तुम जैसे ओफिसर्स और मुझे तुम जैसे दोस के सक्सरोत है ऐसी बात है तो तुझे भी मेरे लिए कुछ करना होगा मांग कर तुदेख तो सुन मां को जन्नत जैसी बहू राखी और मुझे जन्नत जैसी भावी और तुझे जन्नत जैसी बीवी की सक्सरोत है जैसी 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 हम तुमको निगाहों में इस तरहा छुपा लेंगे हम तुमको निगाहों में इस तरहा छुपा लेंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे तुमको चुरा लेंगे दुनिया उला देंगे तुम चाहे बचो जितना हम तुमको चुरा लेंगे हो हे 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 हाथे के बिटिया बोले हाथां तो कन न बोले पैरों की बायल बोले सुनले मेरे यारा सुनले मेरे यारा तारों से मांग सजातू दामन में खुशियों पिछा दू दुरहन में तुझ को बना दू सुनले मेरे यारा, सुनले मेरे यारा सिंदगे मिल गए, हर खुशे मिल गए, आशिके मिल गए हम दिल को महाबत का हम दिल को महाबत का आएना बना लेंगे तुम चाहे बचो जितना, हम तुम को चुरा लेंगे हम तुम को निगाहों में इस तरह छुपा लेंगे तुम चाहे बचो जितना, हम तुम को चुरा लेंगे तेरी आशिकी में जाना, दुनिया भुला देंगे तुम चाहे बचो जितना, हम तुम को चुरा लेंगे तेवी पूजा के दिन, तेरे पैर इस घर में पड़े है, मेरे तु भाग के ही खुल गए, सदा सुखी रहो बीटी ये शगुन है, राखी ने खास तोर पर उस दिन के लिए बनवाए थे, जब उसकी होने वाली भावी पहली बार इस घर में आएगी ये लो बीटी जुग जुग जीओ मेरे बीटी ये हाथ युई ही मेरे सर पर बनाई रखेगा माजी मा ये लो चलो भावी मैं तुम्हे अपना घर दिखाती हूँ जाओ बेची जाओ अच्छी है तुम्हेचो में खाने का इंतिजाम करके आती हूँ अब हो देशपांडी तु तो यार बिस्तर पर पड़ी सोला साल की लउंडी की तरह घबरा रहा है है जब के मैं इस प्रदेश का डेपुटी सी एम बड़े भाईया सी एम हो तो वो दो टके का एसी पी क्या उसका न वो वो अर्जुन रानावत और उसकी इंक्वाईरी रिपोर्ट हमारा क्या घंटा उखर लेगी अखबार नहीं पढ़ते क्या नहीं पढ़ते तो पढ़ना शुरू कर दो एक जैसवाल रिपोर्ट के लीक हो जाने से एक डीजीपी एक कमिशनर और दरजनों अफिसर सर रहे हैं कस्टडी में घंटा उखड चुका है उनका समझें और सुनो काशिजी हमारे और अंडवर्ट के तालुकात पर अरजुन एक रिपोर्ट तयार कर रहा है अगर उसने हमारी जडें खुदना शुरू कर दी तो वो खुदाई हमारे और अंडवर्ट के नेकसस को खोत के रख देगी उस रिपोर्ट को किसी भी कीमत पर हासिल करो काशी जी अगर वो फाइल दिल्ली तक पहुँच गई तो हम सब होंगे सलाखों के पीछे और कहीं अगरी बदरी वो जाली दस्तावेश जो हमारी प्रिंटिंग प्रेस में छप रहे हैं न कल हमें मिल जाने चाहिए जीवई और हाँ रहास सवाल अर्जुन राणावत की रिपोर्ट का तो कल वह रिपोर्ट मुख्यमंत्री काशी नात्रवेदी की मेज पर होगी अर्षारण भाँ वाल प्रेस की है तो कि रहास की रिपोर्ट मुख्यमंत्री याल प्रेस जजब ठावेश भाल कि रहास की एतूश कुछ ही याद आया, A.C.P. अर्जुनानावत हम कहें थे न तो से एक दिन हम एक कुर्सी पर बैठेंगे और तू हमें सलाम करेगा याद आया ये गलत फेम ये तुम्हारी काशी तरवे थी मैंने सम्वेधानिक पद इस कुर्सी को सलाम किये तुम्हें नहीं क्योंकि इस कुर्सी पर बैठने वाले तो आते जाते रहते अपनी ओकात में रह आसे हम तेरे मालिक और तू हमरा नोकर नोकर मैं जनता का हूँ किसी के बाप का नहीं I'm a public servant and so are you काम की बात कर मुझे यहां क्यों बलाया है तो फिर सुन ले ग्रह मंतरा ले मैंने अपने पास रखा है इसलिए हम आदेश देते हैं मुंबई के माफिया सरगनाओं की जानकारी का ये जो तुने डाटा बैंक तयार किया है न ये मुझे देते जानता था जिसके तलवे चाड़ कर तो उस मकाम पर पहुँचा है उसका बाई खाता तुम उससे जरूर मंगेगा ये ले संभाल के रख कॉन्फिडेंसल ये है असल बहुत मेहनत की होगी तुने इस बनाने में न मगर देखा एक ही जटके में हमने इसे जलाकर खाक कर दिया क्यों भाईया दिल तो बहुत दुखता होगा तुम्हारा नहीं नहीं दिल तो बाप का दुखेगा चीफ मिरसे साहब और शायद दोहरा भी पढ़ जाए क्योंकि इसकी एक कॉपी सेंट्रल होम मिनिस्ट्री दूसरी कॉपी प्रेजिडन्स ओफिस और तीसरी कॉपी प्राइम मिनिस्टर्स ओफिस अल्रेडी पहुंच चुकी हैं तेरे माफिया पाप पच नहीं पाएंगे सफर सुपारी के दल्ले एए क्या खा तुने मुझे दल्ला खा मुझे काषी को दल्ला का मुख्यमंद्री को दल्ला का दो कॉड़े के पुलिस हफसर तेरी अगास गये क्या अगास है नहीं काषी द्रिवेदी इस उमर में जब अड़ियां तूरती है तो बड़ी मुश्किल से जुर्दी हाथ नी चिकर अब मैं तुझे तेरी आउकाद दिखाता हूँ मुख्य मंत्री को मारा तुने नहीं एक देश भक्त इमानदार जनता के नौकर ने एक देश द्रोही पईमान जनता के नौकर को मारा है काशी त्रिवेदी, अर्जुन रणावत नाम है मेरा मैं मौत को तक्या और कफन को चादर बना कर उड़ता हूँ जय हिंद हाँ बोल पात्सो पच्पन कौन, अर्जुन साप नहीं, मैं हैदर बोल रहाँ, बोल क्या खबर है साप, जिसम फरोशी के धंधे के लिए हिंदुस्तान के अलग-अलग हिस्तों से लाई गई नावाली लड़कियों को पुराने जसाई रेलबे याड में छिपा कर रखा गया है और आज रात उन्हें बुंबई के अलग-अलग चकलों में पहुचाया जाने वाला है आप जाकर उन्हें बचा लीजिए सर तुम फिकर मत करो, हम फौरान वहां पहुचते हैं क्या सबogether मत करते हैं इ cancel कर अ क्योद आके लिए .? यहां तो कोई भी नहीं है सर कहीं 500 पच्पन की खबर जोटी तो नहीं सर कहीं ट्रैप तो नहीं हाँ यह ट्रैप है तुम सब की मौत का ट्रैप जफर सुपारी तू हाँ मैं जफर सुपारी हिंदुस्तान में देख चारो तरफ एंकाउंटर स्पेशलिस्ट एंकाउंटर तो आज मैं करूँगा तेरा तेरे दोस्त तरजुन रनावत का और पूरी मुंबई शेहर का देख पूरे पाइंसो टन आरडी एक्स लाया है जफर सुपारी बूढ कर देख अच्छा हुआ तू अपने साथ अपनी अर्थी का सामान ले आया है जफर अरे तू क्या मुंबई को शम्शान बनाएगा तेरे ही लाइवे आर्डी एक्स में तेरी चिता जलाएगा ये हैदर अली खान टट अअहुँड़्य है झालों जब शर और ये खुब Mr. K हम पजच चुके हैं सर हमारे पांच साथ ही माने जा चुके हैं अब पीछे हटने के सवाय हमारे दूसरा कोई नास्ता नहीं है सर यह वक्त पीछे हटने का नहीं है दोस्तों वक्त है इस वर्दी का कर्श चुकाने का और आज हम सब मिलकर इस वर्दी का कर्श जरूर चुकाएगे कितनी बुलिट्स बची हैं हमारे पास लास्ट मैगजीन है सर दोस्तों हमारा प्राइम टागिट है जफर सुपारी के लाई आडी एक्स को तबाह करना मैं उसी तरफ बढ़ रहा हूँ तुम दोनों मुझे कवर दोगे कोई शक नो सर प्राइमाजिस्ट कॉड़ प्राइमान वाल झाल आड़ नो लुफ वखर भाफर फ्राइमान वाहां चल प्राइमान वाटवज वखर दोनों युद्ट्ट्ट्ट्स अजुश्वजद्ट पुप जईग्से फस्ट्ट्स राज़ बच्फ़ झाल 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 आई! याली! अदर! जफर सुपारी, तू मुंबई शेहर को राक के ढेर में तबदील करने निकला था ना? देख, तेरे ही चल रहे इस RDX में, आज हैदर अली खान तुझे राक के ढेर में तबदील करेगा! अवस्ती? तू? घटार? अवस्ती? एदरे ही गाली! क्यों मापो से महराश्ट्र पोलीस सेवा जा ओल्ड जसे ही रेलवे यार्ड में तेरे भाई हैदर और उसके साथियों की लाशें तेरा इंतजार कर रही है और अजसर प्रण आसे ही तेरा नहीं तेरा इंतजार आसे हीजो बज़ तेरा नहीं है प्रण ट्रण प्राइब की लाव मुडर मुडर मु pracовेności ध oy,UST Korean ह Boys है खर खर उ है खर खर, के जौर मुडर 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 सुङ जायू घब खाँ खें खर पार आइदर आइदर हैदर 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 हुआदर वर्दी ये शान है हमारी वर्दी ईमान हमारी वर्दी पहचान है हमारी वर्दी भगवान हमारी देश को ये जन में द दिया हमें वतन बेगर्व है मुझे प्रेस को ये बताते हुए सक्त अफसोस हो रहा है कि क्राइम कंट्रोल स्कॉड का सबसे जाबाज ओफिसर हैदर अली खान अंडर वर्ड और पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस आएसाई का एजेंट था पाकिस्तान के इशारे पर आएसाई और अंडर वर्ड मिलकर मुंबई में दुबारा सीरियल बॉंब ब्लास करने वाले थे जिसके लिए इंस्पेक्टर हैदर अली 500 टन आरड एक्स मुंबई में लाने के लिए उनकी मदद कर रहा था कल राद इंस्पेक्टर अवस्ती ने मौकाई वारदात पर पहुँच कर उनके इस खतरनाक मिशन को नाकामियाब कर दिया अवस्ती ने ना सिर्फ उस 500 टन आरड एक्स को तबा किया बलकि गदार हैदर अली खान और उसके साथियों को इंकाउंटर में मार गिरा है हैदर अली के घर पर मारे गए चापे में हमें कुछ फ्लॉपीज फॉरिन बैंक अकाउंट्स जाली पासपोर्ट्स नकली वीजाज और आएसाई के आइडेंटिडी काट्स बरामद हुए हैं जो हैदर अली के पाकिस्तानी दलाल होने के पुखता दस्तावेज हैं जो है जो है पाकिस्तानी जो जो है जो हैं किसी से उस हादसे के बार में जिकर ना करने की किसम खाई थी मैंने और आज मैं ही वो कसम तोड़ रहा हूँ नहीं आज मैं आज सिरका थी वो का जा हुआए युछिय किसम तोड़ के तो अबंदे का दोके हुआए थी मैं जे युआ है त्यागी जी, ये क्या खबर लिगा रहा है? समर सिंग पुलिस की नौकरी से इस्तीफा देकर, राणावत का मुकर्मा लड़ रहा है? उसना वकालत नामा भी दायर कर दिया है? इसमें इतना घबरानी की क्या बात है काशी जी, समर सिंग वकालत कर चुका है ये दुनिया जानती है, लेकिन वो एक जजबाती और शौकिया वकील है, और हम सच को जूट और जूट को सच साबित करने वाले पेशेवर वकील हैं, चलिए, अरे मगर हमें कुछ तो करना अगर अगर अदालत में उतर आए, तो वो भी रानावत को फांसी के फंदे पर जूलने से नहीं बचा सकता। The game is over. Your Honor, अर्जुन रानावत के साथ 15 सालों से काम कर रहे आफिसर्ज को मैं पेश करने की इजाज़त चाहता हूँ. ये गवा इस अदालत को बताएंगे के अर्जुन रानावत कौन है, उसका कैरेक्टर क्या है और सत्य क्या है। इजाज़त है। Your Honor, ये वो अर्जुन रानावत है, जिसे लोग मुंबई का शेर कहते हैं। माफिया वालों का तो सिर्फ इसका नाम सुनकर मूत निकल जाया करता था। ये वो अर्जुन रानावत है, जिसके कारण अंडरोल वाली ये शहर तो क्या, मुल्क छोड़ने पर मजबूर हो गए। Your Honor, अगर पुलिस फॉस में अर्जुन और हैदर अली जैसे आफिसस नहीं होते न, तो ये माफिया वाले पुलिस को अपना तल्ला और मुंबई शहर को अपना चकला बना चुके होते। मगर ये तो इस देश का दुर्भाग्य है कि अपना फर्ज निभाते हुए एक को बदनामी की मौत मिली और दूसरा इस कट घरे में खड़ा है। अब मैं अर्जुन रानवत की माँ शकुंतला देवी को विटनस बॉक्स में बुलाने की इजाज़त चाहता हूँ। इजाज़त है। शकुंतला देवी जी, कल जब अदालत आपके बेटे को देश द्रोही घोशेत करके मृत्यु दंड देगी, तो क्या आपको इसकी माँ होने की शर्मिंदगी नहीं होगी, अफसोस नहीं होगा। अफसोस, अफसोस तो इस बात का होगा, कि मैंने इसे पैदा क्यों नहीं किया। अफसोस इस बात का होगा, कि इस देश के हर मानी, एक अरजुन क्यों नहीं जना। अफसोस नहीं, जट साहब, अरजुन की मौत पर तो मुझे गर्व होगा। ऐसा ही गर्व, जैसे भगत सिंग की शाहदत की रोज, उसकी माँ को हुआ होगा। हर देश्वासी को हुआ होगा। जट साहब, इस जनम में तो क्या। मैं हर जनम में अरजुन की माँ बन कर जीना, और मरना चाहती हूँ। वाह, क्या भाशन है, अध्भुत, लाजवाब, मगर मैं अदालत को याद दिला दूँ, कि ये एक सामुहिक हत्याकान का मुकदमा है, जिसका आरोपी अपना जुर्म कबूल कर चुका है। और जजज साहब, मैं अपने काबिल वकील साहब को ये भी बताना चाहता हूँ, कि मुकदमा सबूतों और गवाहों से लड़ा जाता है। भाशनभाजियों, नौटंकियों और तमाशों से नहीं। और फिर जजज साहब, जब आरोपी के वकील ने इसकी मा के जरिये इस हत्यारे की तुलना भगत सिंग से करवा ही दी है। तो उस शहीद आजम की प्रतिष्टा बचाने के लिए मजबूरन मुझे एक बहुती शर्मनाक सच से परदा उठाना होगा। जिसके बाद दुनिया की हर मा, हर बहन शर्म से डूप जाना चाहेगी। और ये मा, इसके तो पाउं के नीचे से जमीन खिसक जाएगी योर अनर। हाँ तो शकुंतला देवी जी आप अदालत को बताईए कि एक नवंबर की रात को आपकी बेटी राखी दिक्षित कहा थी। जवाब दीजे शकुंतला देवी, सामोई खत्याकान की रात आपकी बेटी और इसकी मुवबोली बहन राखी दिक्षित कहा थी। जवाब दीजे, कहा थी बहन तो तुम ही बताओ अरजुन रनावत, एक नवंबर की रात तुम्हारी मुवबोली बहन राखी दिक्षित कहा थी। जवाब दो अरजुन रनावत, चुप क्यों। इसका जवाब न तुम दे सकोगे और न तुम्हारी ये माँ, इस सवाल का जवाब मैं दूँगा। एक नवंबर की रात इसकी आवारा बच्चलन और चरित्रहिन पैन, मुख्यमंत्री के फाम हाउस में, डिप्टी सीम, मुख्यमंत्री के बेटे बुन्ना त्रिवेदी, पुलीस कमिश्टर के बेटे, और नने कई लोगों के साथ रंगरलिया मनारी थी। वो एक हाई सोसाइटी कॉल गल थी, और जिसके दा सिरिफ इन मर्दों के साथ, बल्कि अपने मुख बोले भाई, आर्जुन रनावत के साथ भी नाजायस तालुकात थे। जो दिन में इसकी बहन और रात में इसकी रखैल थी। रख और खेल, रखैल जागे। अर्जौन, रही अर्जौन! अर्जौन! अरे, गाल, इसकी तो मार्केट से होता है? अरे, कोई रोप है थे! यह तो सबाव, टेक्योरटीरी! अरे, पकोड़ो इसे! पकोड़ो इसे! पकोड़ो इसे! पकोड़ो! अर्जौन! नहीं मिर्टी! नहीं मिर्टी! अर्जौन! मेंके तुरुक्चा! जोर्दे उसे! तुझे मेरी कसम! आर्जौन! अर्जौन! दीखा, देगा आपने और अर्जौन! सत्र का गला कोटने का इसे और कोई तरीका आता है नहीं! ये अपने अलावा किसी और मर्द के राकी के साथ नाजायर तालुका देखी नहीं सकता एक निमंबर की रात को जब इसने एक नहीं तीन तीन मर्दों को अपनी रखायल बहन के साथ बिस्तर में पाया तो इसी तरह अपना नियंतन खो बैठा और इसने वो भीश नर सनहार कर डालार यूर अज़ागे आज़र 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 आई से स्टाप इट समर सिंग आपके मुवक्किल की एक और हिंसक हरकत मुझे इसी वक्क कारवाई रोक कर फैसला सुनने पर मजबूर कर देगी वार आज़ की कारवाई यहीं रोक दी जाती है कल की कारवाई अर्द सैनिक बलूं यानि पैरा मिल्टरी फोर्सिस की मौजूदगी में सिर्फ इस केस से जुले लोगों की उपस्तिती में होगी पच्दाथ, हराम खोर आज अगर मैं कानून के दाएरे में नबंदा होता तो उस त्यागी को गुली मार देता कल इसी अदालत में राखी को पेश करके त्यागी के सफेज जूट का पर्दाफाश करूँगा मैं लेकिन राखी तो अदालत में नहीं आ सकती सर क्यों? क्यों नहीं आ सकती वो? उसे कल अदालत में आना ही होगा मगर सर, अरजुन की इस केलिंग्स का राखी को बहुत बड़ा सद्बा पहुँचा है जब से उसे ये ख़बर मिली है वो पथर बन गई है खंडाला के सेंट मेरी सेनिटोरियम में उसका इलाज चल रहा है सर जरूर कोई राज है जो अरजुन मुझसे छिपा रहा है मत्थर मत बनो ताखी बताओ उस हत्याकान के असली वज़ा क्या थी? तुम्हारा एक भाई हैदर अली बेगेरत बहुत मर्दुपा है और दूसरे के उपर देश दोड़ी का इल्दाम है क्या तुम ये बरदाश करपाऊगी कि तुम्हारे भाई अरजुन को सजाए मौत मिले? क्या ये सुनकर जिन्दा रह सुकोगी तुम कि तुम्हारा भाई अर्जुन एक नीच और गिरेवए कैरेक्टर का आदमी है? ए पत्षर दिल औरत क्या लोगों की लगाई हुई ये दोमत परदाश करपाऊगी तुम? कि तुम्हारे भाई अर्जुन के साथ तुम्हारे नजाइस तलुकात है? क्या सुन चकोगी कि तुम्हारे अर्जुन की रखेल हो? नाई! मुझे साफ साफ बताओ बेटी के सच या है? शायद मैं अर्जुन की जिंदगी बचा चकूँ बताओ, सच्चाई क्या है? मैं बताओगी अंकल मैं बताओगी किसे चाहिए क्या है हुट हुट यूर अनर ये कुछ कागजात हैं जो मैं चीफ मिनिस्टर साहब और पुलिस कमिशनर साहब को दे रहा हूँ आप जड़ा गौर फरमाईए हाँ तो मुख्या मंत्री जी ये आपके हाथ में क्या है ये मेरे चिनाव परिचर के पैंफ़लेट्स हैं और ये मेरे अख़बार मेरा भारत महान क्या आप हमें ये बता सकेंगे कि ये कहां चपते हैं मेरे अपने प्रिंटिंग प्रेस नागपुर में गुड हाँ तो पुलिस कमिशनर साहब आपके हाथ में क्या है ये हैधर और अरजुन रणावत के ISI एजेंट्स होने के پाकिस्तानी दस्तावेज हैं पाकिस्तानी गवर्मेंटट डॉक्यूमेंट्स लेबरेटरी एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट के मुदाबिक इन पाकिस्तानी दस्तावेज़ों की प्रिंटिंग की स्याही वही है या तो काशी तरवेदी जी का अख़बार मेरा भारत महान पाकिस्तान में छपता है और या फिर पाकिस्तानी दस्तावेज इनकी अपनी प्रिंटिंग प्रेस महाराश्टर इंडिया में छपते हैं यूर अनर ये दोनों महापुरुष इस जरसी बात को भूल गए और इन्होंने अर्जोन और हैदर को देश द्रोही साबित करने के लिए अपनी ही प्रिंटिंग प्रेस में ये नकली पाकिस्तानी दस्तावेज छाप डाले इन्हें गिर्फतार किया जाए यूर अनर ये अदालत को गुमरा कर रहे हैं क्योंकि ये केस जूटे दस्तावेजों का नहीं बलकि हत्या का है और इस सत्य को कोई नहीं बदल सकता कि आरोपी ने अथारा हत्याएं की हैं क्या आरोपी के वकील के पास है कोई ऐसी वज़ा है जो इन हत्याओं को जाइज ठैड़ा सके वज़े है यूर आउनर तो बताएए वो वज़े और अरजुन को निर्दोश थाबित कर दीजिए आप खामोश क्यों है बताएए न वज़ा वकील साथ वज़े मैं जानता हूँ यूर आउनर, लेकिन मैं अदालत को पता नहीं सकता ह। आप जानते हैं कि आपका ये बयान आरोपी को मृत्यु दं दिला सकता है? हाँ जनाब, दे दीजी अरजुन को मृत्यु दंद! मैं अंतिम बार पूशता हूँ कि हत्या की क्या वज़ा थी जवाब दीजे समर सिंग जी इसे मृत्यों दंड दे दीजिए मैं वज़े नहीं बता सेकता क्यार अनर यॉर अनर वज़ा हम मैं बताऊंगी नहीं राखी तुम वाबस लोट जाओ मैं कहता हूं लोट जाओ राखी तुम्हें मेरी कैसे राखी लोट जाओ राखी राखी तुम्हें मा का वास्ता है लोट जाओ इस नर्ट से नहीं भाया हमारे रिष्टे की सच्चाही पताने से आज मुझे कोई कसम कोई भगवान भी नहीं रोख सकता जजबाती मत बनो राखी तुम बर्बाद हो जाओगी हो जाने तो बर्बाद मुझे आज मैं पता कर रहूंगी कि हकीकत क्या है एक नवेंबर की नात इस सीम का भाई टेप्यूटी सीम बद्रीनात रवेदी अंडर वर्ड़ डॉन जपर सुपारी इंस्पेक्टर अमस्थी इस कमिश्कर का बेटा और इंके आपी उचे किंट नाप करके इसके फाम हाउस पढ़ लेगाए इसके फाम हाउस पढ़ लेग मेरा बलतकार करने के लिए गैंग रेप करने के लिए लेजाए लेजाइ अचे बहुत आहरा है और विल्दी जारा हौँ ज़िए हौँ छलो अँडा हाउग नेके पढ़ते हुआ ह। वह ए nuclear प्रेशए सब करता है हाई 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 लड़ एक उनस्टेश इंकाउंटर स्पेशलिस्ट राजुन रिनावत मैं जफर सुपारी अगर हिम्मत है तो सी एम के फार्म भाउस माना कर रोक ले अपनी बहन की इज़त का इंकाउंटर जफर सुपारी जफर सुपारी अप्रस्टों प्रस्टों भाद में अधिया बना अधिया भूना गंग नेति रिति क्या था तें लो पान विवरता दें एप्षण्पीर से एप्षा तें रितिकष्ण्पीर स्ची अजिए एप्षा तें प्रोड़ा ध्याजर्वा तंड हेवा विरती दंडा सुप्ते सुचागर्ती दंडम कर्म कुर्वुधार थि परुुड़ जंडम कर्या कर्या कर्याओफब र्रहाओवím शन्हिल्ग। कर्याओ़ Schools पिर बेखान। हुआर…… कि भु pres ह् आ सके थे हुआओाirk वे ले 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 चाहाँ है। दन्देदी अचेयम दन्दन्यक यापोदा दन्दी सिरिफियाता तिल्डॉ कान दिमरता दे तंड़ शास्ति वजासर्वा तंड़ थे वाभी रखती तंड़ सुप्ते सुजागर्थी तंड़ मुधर्म विदुर्बुधर्थो सर्भोपते कल्पते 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 यह है उस नात की हकेकर क्या अब भी कोई जाना चाहता है कि मेरा भाई खामोश क्यों है और क्यों वो अपने लिए मौत मांग रहा है अब जाहिए जासाब यॉर अनर मैं एक सिपाई हूं नहीं चाहिए मुझे जिन्दकी की बेख मुझे चाहिए विजय या वीरकती दीजे मुझे मृत्यु डंड क्योंकि मैं फिर से लोटता रहूंगा और अपने देश की गर्व की रक्षा में फिर से शस्त्र उठाऊंगा क्योंकि अर्जुन्रणभूमी में शस्त्र उठाते थे उठाते हैं और हमेशा उठाते रहेंगे ये आदालत मुख्य मंत्री काशिना त्रिवेदी और कमिशनर देश पांडे पर देश त्रों का मुकदमा चलाने का आदेश देती है और साथ ही समाज और समिधान की रक्षा के लिए शस्त्र उठाने वाले अर्जुन रणावत को सम्मान के साथ आरोप मुक्त करती है गीता में कृष्ण ने कहा है पाप नहीं दुष्ट दलन में मृत्व शरीर मारती है आत्मा अजर अमर रहे न्यायक लिए लडो सदा हमेरा सद रक्षनाई हमेरा खलनिक रहनाई हमे वतन वे गर्व है जीए तुझे, बरे तुझे वर्दी ये शान है हमारे वर्दी इमान हमारे वर्दी ये शान है हमारे वर्दी इमान हमारे वर्दी पहचान है हमारे वर्दी भगवान हमारे देश को ये जन्म दे दिया भद मेरा सद रप्षणा हमेरा खल निक्रहना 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 हमेरा खल निक्रहना